बड़काऊ नहीं।
sitapur की तहसील बिसवा के रेउसा इलाके में हालांकि घाघरा नदी जो अब सरयू हो चुकी है उसका जलस्तर तो नहीं बढ़ा है आज, लेकिन बाढ़ से जो दुश्वारियां वहां पैदा हुई हैं वो कम होने का नाम नहीं ले रही। ग्रामीणों के सामने कई तरह की समस्याएं आज भी मुंह बाए खड़ी हैं। इस बीच प्रदेश के जल शक्ति मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह बाढ़ प्रभावित इलाकों के हवाई सर्वेक्षण पर भी निकले हैं। अभी कुछ देर पहले उनका हेलीकॉप्टर sitapur के जी आई सी ग्राउंड में उतरा है। इससे पहले वो बताया जा रहा है कि लखीमपुर का हवाई सर्वेक्षण करके sitapur बाढ़ प्रभावित इलाके का हवाई सर्वेक्षण कर चुके हैं। तो रेउसा में आज क्या माहौल है और आ, मंत्री जी के हवाई सर्वेक्षण को लेकर वहां ग्रामीणों का क्या कहना है, इसके लिए हम से जुड़ चुके हैं रेउसा के हमारे संवाददाता अमरीश मिश्रा जी। जी अमरीश जी बताएं।
जी, रेउसा क्षेत्र में शारदा व घाघरा का जलस्तर तो स्थिर है, फिर बाढ़ की स्थिति जस की तस बनी हुई है। ग्राम पंचायत मेवड़ी छोलाहा के पूर्व प्रधान जगदीश यादव व गोलोक कोणर के देशराज यादव का कहना है कि अचानक आई बाढ़ से लोग परेशान हैं, झोपड़ियां बह गई हैं, उनके घर राशन खत्म हो चुका है, लोग परेशान हैं। आज जल शक्ति मंत्री द्वारा हेलीकॉप्टर से बाढ़ क्षेत्र का दौरा जायजा लेने की बात थी। ग्रामीण इंतजार करते रहे छतों पर, लेकिन कोई भी हेलीकॉप्टर नहीं आया, कोई भी जायजा नहीं हुआ। ग्रामीणों का कहना है यदि आते भी तो क्या करते, जब नीचे से इतनी ऊंचाई पे हेलीकॉप्टर नहीं दिखता है तो ऊपर वाले नीचे देख के क्या फर्क डालते। हाँ, बच्चे जरूर खुश हो जाते हेलीकॉप्टर देख के। स्थिति यह है कि सात हजार की आबादी अभी भी पानी में भरी हुई है, फंसी हुई है, जिनका मुख्य आय का स्रोत पशुपालन है और दूध का है। वहां अभी भी कोई मदद नहीं पहुंची है। स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं चल रही हैं, उनको स्वास्थ्य टीम भी अभी तक नहीं पहुंच पाई है। बाढ़ चौकी मारूबेहड़ में बनाई गई है, जहां लेखपाल सदानंद व विशाल सिंह द्वारा तीन हजार लंच के पैकेट मंगवाए गए हैं और उन्हें सड़कों के किनारे स्थित गांव में वितरित भी किया जा रहा है। पानी में फंसे लोग परेशान हैं। सात हजार की लगभग आबादी जो पानी में तीन दिनों से फंसी हुई है, जो छतों पर रह रहे हैं, उन तक अभी प्रशासन की तरफ से कुछ भी नहीं पहुंचा है। यही समझ लीजिए, तीन दिन पहले जो बाढ़ में एक युवक डूबा था, उसका शव आज ग्रामीणों ने अपने दम पे ढूंढ के निकाला है। प्रशासन के द्वारा केवल लंच पैकेट वितरण हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। यहाँ तक कि प्रशासन की तरफ से जो जानकारी दी गई थी कि मंत्री जी दौरा करेंगे, हवाई सर्वेक्षण करेंगे, वह भी यहाँ के लोग इंतजार करते रहे, कोई नहीं आया।
जी, मंत्री जी का हेलीकॉप्टर sitapur पहुंच चुका है, तो हो सकता है वो लहरपुर या किसी दूसरे इलाके से होकर के आ गए हों। खैर, वो उनका हवाई सर्वेक्षण था। जो पानी के कैदी बने हुए हैं वहां पर पाँच हज़ार सात हज़ार की आबादी, आ, उनका तीन दिन हो गए हैं, कैसे वो अपना गुजर बसर कर रहे हैं, कैसे उन तक प्रशासनिक मदद भी नहीं पहुंच पा रही। क्या आपका कोई संपर्क वहां जो कब पानी के कैदी बने उनसे हो पाया है?
जी, फोन वहां के बंद हैं क्योंकि मोबाइल टावर भी वहां का बंद कर दिया गया है, बिजली की लाइनें कटी हुई हैं तो मोबाइल भी उनके ऑन नहीं हो पा रहे हैं। कुछ लोग नाव से जो बाहर आए हैं उनका कहना है कि जो राशन उनके पास रखा हुआ था उसी से वो लोग काम चलाए हैं। जो झोपड़ियां बह गईं उनको जो नावें थी, प्राइवेट नावें लगभग गांव में पांच से सात बताई जा रही हैं और सरकारी जो वहां के लोगों के हैं दस नावें, पंद्रह नावें काम कर रही हैं। जो कटान पीड़ित दुर्गापुरवा के लोगों को भी बाहर ला रही हैं, जिनकी झोपड़ियां गिर गई हैं उनको भी बाहर लाने की कोशिश की गई। लोग अपने आप आ जा रहे हैं बाहर, प्रशासन के लोग अंदर नहीं गए हैं अभी तक।
जी अमरीश जी, तो जाहिर सी बात है कि वहाँ बड़ी संख्या में अब भी लोग फंसे हुए हैं जहाँ तक प्रशासनिक मदद नहीं पहुँच पा रही है और उनका संपर्क भी बाहर से कटा हुआ है। जो लोग अपने संसाधन से, अपने प्राइवेट नावों से बाहर निकल पा रहे हैं, वो ही बता रहे हैं कि अंदर क्या माहौल है। आ, आपने भी बताया कि जो तीन दिन पहले एक युवक बाढ़ में बह गया था, उसका शव बरामद हुआ है। कहाँ पे पाया गया शव?
ये तकिया गांव के पास मिला है, ये डूबा था बसंतापुर गांव के पास, भगत सिकड़ोहर के पास एक पुलिया कटी हुई थी, पैदल जाते समय तेज बहाव में बह गया था। उस दिन तो प्रशासन ने ढूंढवाया, तलाश कराया, लेकिन दो दिनों से लोग स्वयं ढूंढ रहे थे। आज वो तकिया गांव के पास मिला है और उसको शव को पोस्टमार्टम के लिए भिजवाने के लिए प्रशासन जा रहा है, अभी वहां मौके पे पहुंच रहा है।
जी अमरीश जी, तो अमरीश जी ने बताया आज बाढ़ के तीसरा दिन है और वहाँ पर क्या हालात हैं। काफ़ी लोग अब भी प्रभावित, वहाँ तक ना मदद पहुँच पा रही, ना उनका संपर्क ही हो पा रहा है। बाढ़ प्रभावित इलाके में eye india की टीम लगातार नज़र बनाए हुए है। आप लोग eye india देखते रहिए, बाढ़ की हर छोटी बड़ी जानकारी आप तक eye india पहुँचाता रहेगा।
खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye india.